Welcome back दोस्तों, मैं हूँ पवित्रा और आप देख रहे हैं द Sweet Botanist. तो दोस्तों, आज के video की शुरुआत इस प्यारे से हिबिस्कस के फ्लावर के साथ। कितना खूबसूरत लग रहा है दोस्तों हिबिस्कस का फ्लावर। तो मेरे पास हिबिस्कस के तीन प्लांट हैं और तीनों ही दोस्तों मैंने कटिंग से लगाए हैं। लगभग तीन से चार साल हो गए हैं इन प्लांट्स को। और देखिए पर्सलेन और पोर्टुलाका की जो कटिंग लगाई थी वो भी बहुत अच्छे से ग्रोथ हो रही है। तो मैं अपने मेन टॉपिक पे आऊँगी दोस्तों, उससे पहले छोटा सा आपको अपने गार्डन का ओवरव्यू दिखा रही हूँ। अगर मेरा video आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाइए दोस्तों, ताकि नो, video की नोटिफिकेशन आपको मिले। तो अब देखिए मोगरा पे भी दोस्तों अब बर्ड्स बनने लगी हैं और सभी को मैंने फरवरी में इनको प्रून कर दिया था और इसमें मैंने दोस्तों कम, वर्मी कंपोस्ट डाल दी थी। तो विंटर के तो लगभग दोस्तों अब सारे प्लांट्स मेरे ख़त्म ही हो रहे हैं, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई जा रहा है हमारे यहाँ का। थर्टी एट, थर्टी नाइन के करीब पहुँच गया है। हालाँकि मैंने नेट लगा ली है अपने प्लांट्स पे। तो देखिए ये इधर भी ये थूजा का प्लांट है। देखिए दोस्तों सीड भी बन रहे हैं इस पर। इधर एस्पेरगस रखे हैं। तो दोस्तों आते हैं अब मेन टॉपिक पे कि आज मैं बात करूंगी फोर ओ क्लॉक के बारे में। ये फोर ओ क्लॉक के प्लांट हैं जिसे कि गुलाबस या mirabilis jalapa भी कहते हैं और इनको दोस्तों मैंने सीड से ग्रो किया है और फर्स्ट टाइम अपने गार्डन में ऐड किया है और ये परमानेंट प्लांट है दोस्तों। और एक बार अगर आप इसको अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो ये आपके गार्डन में हमेशा के लिए रह जाता है, क्योंकि बहुत सारे सीड बनाता है और उन्हीं सीड्स को आप कलेक्ट करके दोबारा अपने प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं। तो फरवरी में मैंने इनको ग्रो किया है और लगभग एक डेढ़ महीने बाद देखिए आप इनकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो रही है। बहुत हेल्दी प्लांट हो गए, बहुत सारे प्लांट्स हैं और अब इन्हें मैं दूसरे पॉट में भी शिफ्ट करूँगी। उससे पहले मैंने आप, आपसे आ, मैंने सोचा कि आपसे ये video शेयर करूं। तो बहुत ही प्यारे से इसमें दोस्तों फ्लावर आते हैं और अपने आप के गार्डन को बहुत खूबसूरती प्रदान करेगा। तो समर में बहुत सारे अच्छे से फ्लावरिंग होगी इसमें और विंटर में ये डोरमेंसी में चला जाता है दोस्तों। और कटिंग से और सीड से बहुत आसानी से हम इसको ग्रो कर सकते हैं इस प्लांट को। तो लगभग दोस्तों पंद्रह दिन बाद देखिए इसका ये रिज़ल्ट है जो मैंने सीड से ग्रो किए थे।
तो थोड़े से लेट ग्रो होते हैं, जैसे कि नॉर्मल हमारे प्लांट्स जो है हम छः से आठ दिन में ग्रो हो जाते हैं, कुछ चार पाँच दिन में भी ग्रो हो जाते हैं। बट इसकी सीड की जो सेल होती है वो बहुत हार्ड होती है, इसलिए इसको थोड़ा ग्रो होने में टाइम लगता है। तो बिल्कुल काली मिर्च होती है, ऐसे ही इसके सीड होते हैं। मैं दिखाऊँगी आपको, इसके सीड भी दिखाऊँगी। तो देखिए कुछ दिनों बाद अब इसके इतने बड़े प्लांट हो गए हैं और लगभग प्लांट्स अभी भी निकल रहे हैं और निकल भी आए हैं काफ़ी प्लांट्स। तो बहुत आसानी से आप इनको सीड से ग्रो कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह के होते हैं इसके सीड, लग रहे हैं ना बिल्कुल काली मिर्च के जैसे। तो बस ये देखिए दोस्तों, नॉर्मल गार्डन सॉइल ले लीजिए और उसमें थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट मैंने तो मिलाई है इसमें। इस तरह आप होल करके और मैं इसमें एक एक सीड डाल दूँगी और ग्रोथ बहुत अच्छी हुई है और सारे ही मतलब सीड ग्रो हो गए हैं, ख़राब एक भी नहीं हुआ है दोस्तों। आप देख ही रहे हैं बहुत सारे प्लांट बन गए हैं इसके। एक चीज़ अवॉइड कीजिएगा तो कीजिएगा दोस्तों, ये फिंगर आ गई है इस video को शूट करने में, प्लीज़ आप उसे अवॉइड कीजिए क्योंकि आगे से मैं इस चीज़ का ध्यान रखूँगी। तो बस इसमें सीड डाल के अब इसमें पानी दे दूँगी। तो मिलते हैं फिर किसी और video में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।